नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले फ्रेंड्स कि 2022 में जितने भी छात्र छात्राएँ मैट्रिक या इंटर पास आउट हुए हैं, मुख्यमंत्री kanya utthan yojana के ज़रिए प्रोत्साहन राशि दिया जाता है। मैट्रिक छात्र छात्राओं को दस हज़ार रुपया और इंटर छात्रों को पच्चीस हज़ार रुपया दिया जाता है, जिसमें कि बहुत सारे छात्र छात्राओं को पैसा चला गया उनके अकाउंट में। 2022 में जो भी कैंडिडेट पास आउट हुए थे, लेकिन जिन छात्र छात्राओं को अभी तक पैसा नहीं गया, उन सभी छात्र छात्राओं को अब ऑनलाइन आवेदन करना पड़ेगा। तो आप लोग कब से ऑनलाइन आवेदन करेंगे, आवेदन करने में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, किस तरह से आवेदन करेंगे, वो पूरी जानकारी मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बताना चाहूँ फ्रेंड्स कि जिन छात्र छात्राओं को पैसा अभी तक नहीं आया, किस कारण नहीं आया, मैं आप लोग को बता देता हूँ। ओके, तो चलिए मैं नोटिफिकेशन को पहले ओपन कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिहार शिक्षा विभाग के जरिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। मनोज कुमार देख सकते हैं फ्रेंड्स, विशेष सचिव सह नोडल पदाधिकारी जो हैं उनके द्वारा। ओके, तो चलिए नीचे आते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स लिखा हुआ है यहाँ पे वित्तीय वर्ष 2022-23 हेतु मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना एवं मुख्यमंत्री बालिका इंटरमीडिएट उत्तीर्ण प्रोत्साहन योजना का भुगतान हेतु ई कल्याण पोर्टल खोलने के संबंध में। ओके, उसके बाद चलिए यहाँ से वहाँ से यहाँ पे उपयुक्त विषय की ओर आपका ध्यान आकर्षित करते हुए कहना है कि माध्यमिक शिक्षा निदेशालय शिक्षा विभाग द्वारा संचालित मुख्यमंत्री बालिका बालक प्रोत्साहन योजना एवं मुख्यमंत्री kanya utthan yojana के तहत मुख्यमंत्री बालिका इंटरमीडिएट उत्तीर्ण प्रोत्साहन योजना का भुगतान मेधा सॉफ्ट पोर्टल से करने का निर्णय लिया गया है, जिसके आलोक में जिलों द्वारा वार्षिक इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 में उत्तीर्ण सभी कोटि के अविवाहित छात्रों वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2022 में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण सभी कोटि के छात्र छात्रा छात्रों तथा वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2022 में द्वितीय श्रेणी से उत्तीर्ण अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कोटि की छात्रों छात्रों का मेधा सॉफ्ट, यहाँ पे देखिए, मेधा सॉफ्ट पोर्टल पर उपलब्ध सूची से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना से प्राप्त विवरणी का मिलान कर पात्र लाभुकों को चिन्हित सत्यापन तथा अनुमोदित किया जा रहा है। जिलों के द्वारा अनुमोदित लाभुकों को मुख्यालय स्तर पर भुगतान किया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स लिखा हुआ है, उक्त योजनाओं की समीक्षा के क्रम यह पाया गया है कि मुख्यमंत्री kanya utthan yojana के तहत द्वितीय वर्ष 2022-23 में जिलों द्वारा मेधा सॉफ्ट पर पाँच लाख बीस हजार नौ सौ पचास के सापेक्ष अद्यतन एक लाख चौरासी हज़ार तीन सौ बासठ लाभुकों का मार्किंग किया गया है, जो कि लगभग 35 परसेंट है। तो इसी प्रकार बालक बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2022-23 में चार लाख तिरासी हज़ार छः सौ छत्तीस के सापेक्ष अद्यतन तीन लाख इकतीस हज़ार दो सौ अस्सी लाभुकों का मार्किंग हुआ है, जो कि लगभग अड़सठ परसेंट है। सात प्रतिशत लाभुकों को इन योजनाओं का लाभ मिल सके, इसके लिए यह आवश्यक है कि पोर्टल खोलकर उन बचे हुए लाभुकों का पंजीकरण कराया जाए। इस संबंध में साप्ताहिक वीडियो कॉन्फ्रेंस में जिलों द्वारा बार बार अनुरोध किया जा रहा है। अतएव यह निर्णय लिया गया है कि बचे हुए लाभुकों के लिए पुरानी प्रक्रिया अपनाते हुए दिनांक एक एक दो हज़ार तेईस से ई कल्याण पोर्टल को खोला जाएगा, जिस प्रकार लाभुक अपना विवरण उपलब्ध कराते हुए पंजीकरण तथा अपने आवेदन को फाइनलाइज करेंगे, जिसके उपरांत फाइनलाइज किए हुए लाभुकों को विवरणी को जिलों द्वारा अनुमोदित किया जाएगा तथा भुगतान हेतु राज्य मुख्यालय के लिए अग्रसित किया जाएगा। अतः निर्देश दिया जाता है कि दिनांक 12 2022 तक मेधा सॉफ्ट पोर्टल उपलब्ध लाभुकों का मार्किंग पूर्ण कर दिया जाए, क्योंकि दिनांक 25 बारह 2022 के बाद मेधा सॉफ्ट पोर्टल मार्किंग हेतु बंद कर दिया जाएगा एवं दिनांक एक एक 2023 से बचे हुए लाभुकों का विवरण जो अनुमोदित हेतु जिला कार्यालय पदाधिकारी योजना एवं लेखा के लेखा के लॉगिन पर अग्रसित किया जाएगा, उसका शीघ्र सत्यापन तथा अनुमोदित करना सुनिश्चित करेंगे ताकि ससमय लाभुकों को उक्त योजनाओं का लाभ दिया जा सके। तो यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ बताया गया है कि अभी जो है यहाँ पे सात परसेंट जो है सो लाभुक यहाँ पे बचे हुए हैं भुगतान के लिए, जिनके अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं गया। तो उनके लिए यहाँ जो है सो एक जनवरी से ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा ई कल्याण के माध्यम से। तो आप लोग जो है सो तैयार हो जाइए ई कल्याण के माध्यम से। जिन जिन कैंडिडेट को अभी तक पैसा नहीं गया है, मुख्यमंत्री kanya utthan योजना प्रोत्साहन राशि का पैसा नहीं गया है, तो उन सभी कैंडिडेट को अब जो है सो ई कल्याण पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। उन सभी कैंडिडेट को ऑनलाइन आवेदन करने के लिए पोर्टल खोल दिया जाएगा एक जनवरी से। तो इसमें डॉक्यूमेंट जो लगेगा मैं आप लोग को बता देता हूँ फ्रेंड्स, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। पहले तो आपको बता देना चाहूँगा, जाति, आवासीय आय, मैट्रिक का मार्कशीट, इंटर का marksheet, Aadhaar card, bank passbook, email ID, mobile number, तो ये सारा चीज़ आपको तैयार करके रख लेना है, क्योंकि एक जनवरी 2023 से आप लोग का ऑनलाइन आवेदन होना शुरू हो जाएगा ई कल्याण पोर्टल के जरिए। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स लिखा हुआ है, देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आप दिखा दे।
यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है एक जनवरी 2023 से ई कल्याण पोर्टल को खोल दिया जाएगा। ओके, जिसके जरिए लाभुक अपना विवरण जो है सो पंजीकरण करके उपलब्ध करवाएंगे, फाइनलाइज करेंगे, उसके बाद उनके अकाउंट में पैसा भेजा जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो पुराना जो प्रक्रिया है वो फिर से चालू कर दिया गया। ओके फ्रेंड्स, जिन कैंडिडेट को पैसा नहीं गया उसके लिए। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you for watching.